नेक्स्ट है हमारी exercise एट बी। तो यहाँ पे हमें वन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस में equations दी गई हैं जिनको हमें सॉल्व करना है शिफ्टिंग और ट्रांसपोजिशन मेथड से। तो देखिए इसके क्वेश्चन नंबर वन में हमको दिया गया है x plus seven it equal to sixteen, x plus seven it equal to sixteen. तो हमको यहाँ पे x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखिए यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ x and equal to sixteen. अभी मैंने यहाँ पे किसको हटाया, इसको हटाया है सेवन को, तो सेवन यहाँ पे प्लस का है, उधर आके हो जाएगा माइनस का, तो x it equal to हो जाएगा ये सिक्सटीन में से सेवन जाएगा तो नाइन। क्वेश्चन नंबर टू देखिए इसका, क्वेश्चन नंबर टू इसमें हमें दिया गया है p plus two one upon two, p plus two plus one upon two it equal to five. तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जो ये मिक्स में दिया गया है इसको मैं इम्प्रॉपर में राइट कर लेता हूँ। तो p plus में ये हो जाएगा five upon two it equal to five. अभी मैं क्या करूंगा, यहाँ पे p लिखूंगा, it is equal to मैं ये फाइव हटाए किसको मैंने यहाँ से फाइव अपॉन टू को, इधर जाके हो जाएगा ये माइनस का फाइव अपॉन टू। तो p it equal to, या तो आप इसको क्या कर लें एलसीएम लेके सॉल्व कर लें, अदरवाइज यहाँ पे क्या करेंगे फाइव को टू से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो p it is equal to आ जाएगा हमारा फाइव में से टू पॉइंट फाइव को माइनस करेंगे तो two point five. Question number three देखते हैं इसका। तो यहाँ पे हमें दिया गया है a minus one it equal to nine, तो a it equal to आ जाएगा यहाँ पे नाइन और हमने हटाया यहाँ पे माइनस वन को, उधर जाके हो जाएगा प्लस का वन, तो a it equal to ये हो जाएगा टेन। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं इसका। फोर में हमको दिया गया है t minus eight it equal to twelve, ठीक है। तो ये क्या करेंगे यहाँ पे t it equal to लिखेंगे ट्वेल्व, इसको लिखना है और इक्वल के इधर जो यहाँ पे नंबर है इसको लिखना है, और फिर यहाँ पे क्या करना है, जिसको हमने हटाया है उसको यहाँ पे राइट करना है बट साइन चेंज करके, तो माइनस का है यहाँ पे तो इधर हो जाएगा प्लस का, तो t it equal to ये हो जाएगा ट्वेल्व और एट ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं इसका। तो फाइव में हमको क्या दिया गया है, n minus one point six it equal to two point four, तो n it equal to आ जाएगा यहाँ पे टू पॉइंट फोर, हटाए किसको वन पॉइंट सिक्स को, तो यहाँ पे माइनस का उधर आके प्लस का, तो n it equal to आ जाएगा यहाँ पे जब इन दोनों को ऐड करेंगे फोर पॉइंट जीरो, जिसको मैं राइट कर सकता हूँ फोर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमको दिया गया है eight z it equal to seventy two, तो z की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे, z it equal to seventy two, हटाए किसको यहाँ पे एट को, तो एट यहाँ पे मल्टीप्लाई का है, इधर आके इसको डिवाइड करेगा, अपॉन में एट आ जाएगा, तो एट वन जा एट, एट नाइन जा सेवेंटी टू, तो z it equal to आएगा मेरा नाइन। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए यहाँ पे, इधर दिया गया है ten x it equal to ninety, तो x it equal to ninety write करेंगे, टेन यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, इधर आके इसको डिवाइड करेगा तो टेन वन जा एंड टेन नाइन जा, तो x it equal to आ जाएगा नाइन। क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पे, ये है हमारे पास one upon nine t it is equal to four, ठीक है। तो टी मल्टीप्लाई वन क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए कुछ भी साइन नहीं है, इसका मतलब मल्टीप्लाई में, तो टी मल्टीप्लाई वन हो जाएगा टी अपॉन में nine it is equal to four. तो ये आ जाएगा हमारे पास t it is equal to four. यहाँ पे नाइन को हटाया मैंने, तो नाइन किसमें यहाँ पे डिवीजन में, उधर जाके इसको मल्टीप्लाई करेगा, तो टी इट इज इक्वल टू आएगा यहाँ पे थर्टी सिक्स। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं भाई। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में यहाँ पे हमको दिया गया है ten it is equal to x upon के वन पॉइंट थ्री। आप इसको ऐसे भी राइट कर सकते हो रिवर्स करके, एक्स अपॉन के one point three it is equal to ten. तो देखिए यहाँ पे एक्स है, इट इज इक्वल टू लिख देता हूँ मैं यहाँ पे टेन एंड वन पॉइंट थ्री को मैंने हटाया, अभी यहाँ पे किसमें था डिवीजन में, और उधर जाके हो जाएगा मल्टीप्लाई में, ठीक है ना। यहाँ पे डिवाइड में था तो ट्रांसपोज होके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई का हो जाएगा। तो अभी क्या करेंगे, ये पॉइंट हटा लेंगे यहाँ से, तो पॉइंट हटाएंगे तो पॉइंट के बाद एक डिजिट है, इसलिए एक के बाद एक जीरो, टेन हो जाएगा। तो टेन से टेन कट जाएगा, तो एक्स इट इक्वल टू आ जाएगा यहाँ पे कितना थर्टीन। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, तो टेन में हमको दिया गया है एक्स अपॉन के two point eight it is equal to one upon के वन पॉइंट फोर। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, x it is equal to one upon के वन पॉइंट फोर। हमको तो इसकी वैल्यू चाहिए ना एक्स की, तो एक्स लिखा और इक्वल के उधर जो भी है वो लिखा। हटाए किसको मैंने यहाँ से टू पॉइंट एट को, जो यहाँ पे डिवाइड में है उधर जाके हो जाएगा मल्टीप्लाई। अभी देखिए पॉइंट के बाद एक डिजिट, पॉइंट के बाद एक डिजिट, तो लाइक डेसिमल्स हैं तो डेसिमल्स कट हो जाएंगे यहाँ से, तो ये फोर्टीन वन जा एंड फोर्टीन टू जा, तो एक्स इट इक्वल टू आ जाएगा टू। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं इसका। तो इलेवन देखिए क्या है यहाँ पे, ये है a plus eight it is equal to minus two, तो एट इज इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पे माइनस टू। हटाए किसको एट को, तो प्लस का एट है यहाँ पे आ जाएगा माइनस का एट, तो एट इज इक्वल टू हो जाएगा minus ten. Question number twelve देखते हैं इसका। तो देखिए ट्वेल्व में क्या दिया गया है हमको, c minus two it is equal to minus five, तो c it is equal to write कर लेता हूँ मैं यहाँ पे माइनस फाइव, ठीक है। हटाए किसको मैंने यहाँ से माइनस टू को, तो माइनस टू उधर जाके हो जाएगा ट्रांसपोज होकर प्लस का, तो c it is equal to five में से टू गए तो थ्री है ना, प्लस माइनस माइनस करेंगे तो फाइव में से टू जाएगा तो थ्री, बड़े नंबर के साथ माइनस तो ये आएगा माइनस, तो सी इट इज इक्वल टू आ गया minus three. Question number thirteen देखिए इसका, तो यहाँ पे दिया गया है माइनस थ्री एंड प्लस में वाई, ठीक है, इट इज इक्वल टू ये आ जाएगा कितना eighteen minus three plus y. तो मुझे y की वैल्यू चाहिए तो y इक्वल में जो भी है उसको राइट करेंगे, हटाए किसको माइनस थ्री को, उधर जाके हो जाएगा प्लस का, तो y इट इक्वल टू ये आ जाएगा twenty one. Question number fourteen देखते हैं, यहाँ पे फोर्टीन क्या दिया गया है, four W it equal to thirty and W it equal to, मुझे डब्ल्यू की वैल्यू चाहिए यहाँ पे, इट इज इक्वल टू हो जाएगा थर्टी, ठीक है। फोर क्या है यहाँ पे, फोर को हटाया मैंने तो फोर मल्टीप्लाई में उधर आके इसको करेगा डिवाइड, तो कट कर लेते हैं यहाँ पे, ये किस पे जाएगा देखो टू टू जा फोर एंड टू वन जा टू फाइव जा, तो डब्ल्यू इट इक्वल टू हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन टू। डेसिमल में राइट करना चाहें तो डेसिमल में कर दें, अदरवाइज इसको मिक्स में कर दें, तो टू सेवन जा एंड वन अपॉन टू, ठीक है ना।
और अगर मिक्स इसको डेसिमल में करना चाहोगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, है ना, जब डिवाइड करेंगे किससे, टू से फिफ्टीन को। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए क्या है यहाँ पे, twelve it is equal to m upon five. आप इसको ऐसे भी राइट कर सकते हो, m upon five it is equal to twelve, उल्टा करके लिखा है बस मैंने। तो m it is equal to यहाँ पे राइट करेंगे ट्वेल्व, हटाएगा इसको यहाँ पे फाइव को, फाइव डिवीजन में उधर जाके मल्टीप्लाई करेगा इसको, तो m it is equal to आ जाएगा सिक्सटी।